सब्सक्राइब सब सौप दो प्यारे प्रभु को सब सरल हो जाएगा खुशियों के सुन्दर जील में जीवन का मल भुसकाएगा सब सौप दो प्यारे प्रभु को सब्सक्राइब तेरे पास सब उसकी अमानत है अपनी समझ लेना अमानत में खयानत है अपनी समझ लेना अमानत में खयानत है सब कुछ तेरा ये मान ले सब कुछ तेरा हो जाएगा जिन्ता सभी मिट जाएगी और मन विमल हो जाएगा सब सब दो प्यारे प्रभु को आकाश से उची तुम्हारी भावनाए हो दिल हो बड़ा सब के लिए शुभ कामनाए हो कल्यान करता चल तेरा खुद ही भला हो जाएगा कल्यान करता चल तेरा खुद ही भला हो जाएगा कल्यान करता चल तेरा खुद ही भला हो जाएगा आजाद हो पिंजवे से पंची फिर निकल उड़ जाएगा सब सौप दो प्यारे प्रभु को सब सरल हो जाएगा सब सौप दो प्यारे प्रभु को सब सरल हो जाएगा खुशियों के सुन्दर जील में जीवन कमर बुसकाएगा सब सौप दो प्यारे प्रभु को कि अ झे बुदाले को सब सके तक परोभु को आजा से तक अ का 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 आएगा सब सकते हो जाएगा सब सकते हो जाएगा में जाएगा सा थाम आएगा सानőर होग Clos की चॉरर जाएगा झाल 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 सभी रिलाक्स्ट होकर बैठें शरीर को एकदम कमफर्टिबल करे और अपने ब्रुकुटी के बीच में अपने लक्ष को एकागर करे देखे अपने आपको मैं वो चमकता हुआ सितारा और शरीरी आत्म हुँ मैं आत्म इस देह का मालिक हुँ इस शरीर को जलाने वाली शक्ति हुँ अनुभव करे अपने आपको मैं इस शरीर से बिलकुल अलग हुँ बिन्न हुँ अलाकिक हुँ ये शरीर मेरा नहीं ये भगवान की अमानत है मैं तो सिर्फ इस शरीर का ट्रस्टी हुँ अब कुछ क्षण के लिए अपने शरीर से अलग हो जाए और देखे इस वस्त्र को मैं आत्मा अपने संगम युगी चोले को देख रहा हूँ पूछे अपने आपको ये शरीर मुझे किस ने दिया और क्यों दिया है अब शिव बाबा को अपने सामने अनुभाव करते बाबा से रूह रिहान करे बाबा ये शरीर तो आपकी अमानत है आपने मुझे दिया है मैं अते सुक्ष्म आत्मा हूँ इस शरीर का ट्रस्टी हूँ बाबा आपकी इस अमानत को मुझे सिर्फ इश्वर्य सेवा के लिए यूज करना है अब चेक करें क्या इस शरीर को मैं जब चाहूँ जैसे चाहूँ यूज करता हूँ क्या शरीमत के खिलाब कोई भी करम इस शरीर द्वारा करता हूँ क्या इस दे हमें मैं पन मेरा पन है अगर इस शरीर को मैं समझ कर मैं आत्मयूस करता हूँ तो ये भगवान की अमानत में खयानत है तो मैं ट्रस्टी बाबा से ख्षमा मांगता हूँ कि जब भी मैंने इस शरीर को अपना समझ कर कभी भी करमेंद्रियों के वश होकर यूज किया तो बाबा मैंने आप की अमानत में खयानत कर दी है इसलिए मुझे ख्षमा करें रहम का सागर बाबा मुझा आत्मा पर शक्ति की गिरने बरसा रहा है मुझे एक बार फिर से याद दिला रहा है कि बच्चे ये शरीर आपको सिर्फ विश्व कल्यान के लिए मिला है आप सिर्फ इसके ट्रस्टी हो तो इसे एक अमानत समझ कर ही यूज करना हाँ बाबा आज तक जो हुआ सो हुआ लेकिन आज के बाद मैं इसे सिर्फ आपकी अमानत समझ कर ही यूज करूंगा ये शरीर आपकी सेवा में समर्पित है बाबा विजुलाइस करे बाबा से निकलती हुई शक्ति की गिर्णे मुझा आत्मा में न्यारे और प्यारेपन की शक्ति भर रही है मैं आत्मा भी उस शक्ति का अनुभाव करते इस शरीर रुपी वस्त्र को देख रहा हूँ मैं डिटाच्ट हूँ ट्रस्टी हूँ कुछ अक्षन इस संकल्प में स्थित हो जाए मैं आत्मा इस शरीर का ट्रस्टी हूँ कुछ वस्ति का इस्थित है कुछ उस्ति का आत्मा भी तो झाल झाल अब मैं आत्मा अपने रिष्टों को देखता हूँ जिनको मैं मेरा मेरा कहता रहा क्या सच में वो मेरे है क्या वो हमेशा मेरे साथ रहेंगे चेक करें ये सभी आत्मा है जो मेरे लौकिक परिवार में है वो भी भगवान के बच्चे है मुझे इस परिवार में स्वयम भगवान ने भेजा है उनकी सेवा करने के लिए ये सभी मेरे भाई बेहन है मैं इनका भी ड्रस्टी हूँ सिर्फ सेवा अर्थ मुझे इनकी भी देखभाल करनी है इनको भी संभालना है लिकिन न्यारा और प्यारा होकर इनात्माव का कल्यान करने के लिए बाबा ने मुझे यहां रखा है तुछे करे क्या ट्रस्टी भाव से मैं इन आत्माव को देखता हूँ या इन में भी मेरा पन है क्या कभी लौकिक परिवार में किसी को कुछ होता है तो क्या मेरे मन की स्थिती डगमग होती है आप संकल्प करे यह सभी भगवान के बच्चे है भगवान इनका भी रक्षक है हर एक का पार्ट अलंग अलंग है तो जब तक हम साथ है तो मुझे इन आत्माओं की सेवा करनी है और जब समय आए तो खुशी खुशी से मुझे इनको विदाई भी देनी है कोई अटाच्मेंट नहीं कोई मेरा पन नहीं बाबा ये सभी बच्चे आपके है आपको समर्बित है मैं तो सिर्फ इनका ट्रस्टी हूँ आपके लौक एक परिवार को संबन संपर्ख में आने वाली आत्माओं को आपके सामने इमर्च करते आप संकल्प करे मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए आप जो हो जैसे हो मैं आपको स्विकार करता हूँ मैं आपके अच्छ आत्माओं करता हूँ झाल झाल इन सभी आत्माओं को देखते हुए संकल्प करे मेरा यहां कोई नहीं लेकिन सब मेरे है इस न्यारेपन और प्यारेपन की अनुभुती में कुछ ख्षन के लिए स्थित हो जाए और इन सभी आत्माओं को गुणों की शक्तियों की किरने देते रहे बाबा भी मुझे में अनंत शक्तियों की किरने भर रहा है और मेरे द्वारा इन सभी आत्माओं को वो किरने मिल रही है मुझे दाता का बच्चा मास्टर दाता बनकर सिर्फ देते जाना है किसे से कोई अपेक्शन है स्वयम भगवान मुझे भरपूर कर रहा है मुझे में ट्रस्टी पन का भाव जागरुद कर रहा है कितना हलका पन है कितना है अपेक्शन है अपेक्शन है कितना है अपेक्शन है अपेक्शन है अपने स्थूल साधनों को घर को वैभव को जो रोज हम चीजे यूज करते हैं उनको अपने सामने इमर्ज करता हूं और चेक करता हूं क्या इन में मेरा ट्रस्टी भाव है अगर उन में से किसी वस्तू को कुछ हो जाता है तो क्या मेरा मन विचलित होता है बाबा को सामने रखते सब सच सच बाबा को बताए बाबा से रूहरी हान करे बाबा भी मुस्कुराते हुए मुझ आत्मा में शक्ती भरते हुए मुझे फिर से एक बार याद दिला रहा है कि बच्चे ये सभी चीजे मैंने आपको सेवा के लिए दी है आप इन सभी चीजों के भी ट्रस्टी हो अगर आप इसी सेवा के विपरीत यूज करते हुए मेरे पन के भाव से इस्तमार करते हुए तो बच्चे मेरी इस अमानत में आप खयानत कर रहे हो ये मेरा पन अंतिम समय में आपको धोका देता बच्चे इसे लिए अभी से ट्रस्टी बन जाओ हाँ बाबा ये सभी वस्तू वैभाव ये लौकिक घर ये लौकिक साधन सब कुछ आपको समर्पन है मुझे ये सब यूज करने है लेकिन डिटाच होकर और सिर्फ सेवा के लिए अब इसी एक ही संकल में स्थित हो जाए कि मैं इन साधनों का ट्रस्टी हूँ ये मेरे नहीं ये भगवान की अमानत है अब अपने आपको ले चलेंगे अपने अलोकिक परिवार में देखे अपने सेंटर को निमित्द को अपने अलोकिक परिवार को और चेक करे क्या इन में किसी में भी मेरा पन है मेरी सेवा मेरा सेंटर मेरा जी क्यासू मेरी निमित्द क्या ये आत्मा है हमेशा मेरे साथ रहेंगी चेक करे मैं आत्मा जानता हूं ये अलोकिक परिवार तो भगवान की देन है सिर्फ बाबा की वज़र से हम एक साथ है ये सेवा भगवान नहीं मुझे दी है ये सेवा की विशेष्टा पर्मातम देन है तो इस विशेष्टा को भी मेरी कहना सेवा को भी मेरी कहना ये भी अमानत में खयानत है स्वयम भगवान मुझे में ये विशेष्टा भरकर मेरा भाग्य बना रहा है तो ये मेरी कहां से हुई मैं इस सेवा का भी विशेष्टा का भी ट्रस्टी हूँ कितना भाग्यवान हुमें जो इतनी करोडो आत्माओं में भगवान की नजर मुझे पर पड़ी और उसने मुझे कहा बच्चे तु मेरा मददगार बन सकता है और इससे तु अपना भाग्य बना सकता है तो उस भगवान का मैं कितना धन्यवाद करूँ कि उसने मुझे लायक समझा बाबा आज तक जो भी सेवाए आपने मुझे से करवाई है वो सब सेवाए आपको समरपन मेरा कुछ भी नहीं बाबा जब तक मैं आत्माई शरीर में हूँ तब तक आप ये विशेशताई यूज करते रहे ये आपकी ही अमानत है आपको ही समरपन है मैं इन सेवाओं का भी ट्रस्टी हूँ आपको ही ये विवाओं का भी ये ये आपको ही वाओं का भी तक प्रणाव का भी ये आपको भी ये जहाँ प्रणाव में है बाबा ये तन मन धन समय श्वास संकल ये सब खजाने आपने दिये है ये मैं आज आपको समर्पित करता हूँ इन सब खजानों का मैं ट्रस्टी हूँ इसलिए मुझे सिर्फ इश्वर्य नियम मर्यादाओं के ऊपर चल कर इन्हें श्रीमत अनुसार ही यूज करना है आज तक जो मैं पन या मेरे पन की वज़े से गलतिया हुई उन सभी गलतियों के लिए बाबा मैं आप से खशमा मांगता हूँ विजूलाइज करें बाबा भी अपनी शक्ती ही किरणों से मुझे एक शमा कर रहे है और कह रहे है बच्चे बीती सु बीती अब आगे के लिए सावधान कभी भी मैं पन नहीं आए इसका अटेंशन रखना बच्चे हाँ बाबा मैं अब बक्काट रस्टी बन चुका हूँ ये शरीर ये रिष्टे ये वस्तू वैभाव ये सेवा विशेश्टाए ये सब खजाने बाबा की अमानत है मैं सिर्फ ट्रस्टी हूँ मेरा यहां कुछ भी नहीं सिर्फ एक शिव बाबा और मैं बस और कुछ भी नहीं कर दोड़ी हुआ है ये सेस्टी हूँ मैं ट्रस्टी हूँ अब शान्ती हूँ सांसों की माला में जिसकी यादे है फिरोई सांसों की माला में जिसकी याद है फिरोई मेरे तो शिर बाबा एक दूसरों न कोई सांसों की माला में जिसकी याद है फिरोई मेरे तो शिर बाबा एक दूसरों न कोई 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 मेरे प्रशिम जाबा एक जुरू सरोना कोई एक कुछी से दिल का रिष्टा एक कुछी से नाता है एक कुछी से दिल का रिष्टा एक कुछी से नाता है इननों को सिवाशिव के और मजर नाता है इननों को सिवाशिव के और मजर नाता है मात पिता, शिक्षक तद गुरु, मात पिता, शिक्षक तद गुरु, बंदु सखात गुवो है, मेरे तुशिव बाबा, एक जूस रोना कोई मेरे तुशिव बाबा, एक जूस रोना कोई जब से उसको जाना है, एका मिला खजाना है जब से उसको जाना है, एका मिला खजाना है आकर अपना मीत सुहाना, मन को मिला तिकाना है उसी को पाने की खातर सी, उसी को पाने की खातर सी, युगों से प्यां रोही मेरे तुशिव बाबा, एक जूस रोना कोई मेरे तुशिव बाबा, एक जूस रोना कोई संग उसी के खेलों खाओ, साथ मेरा सरचाओ संग उसी के खेलों खाओ, साथ मेरा सरचाओ उसकी याद में उसके प्यार में सारे जुक अब में पाओ उसकी याद में उसके प्यार में सारे जुक अब में पाओ मेरे तुशिव बाबा, एक जूस रोना कोई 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 मेरे तुशिव बाबा, एक जूस रोना कोई